Hello friends, तो कैसे आप लोग? I hope आप लोग ठीक से होंगे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूं मालदीव का वीज़ा ऑनलाइन कैसे चेक करें। अगर आपने भी वीज़ा ले रखा है मालदीव का या मालदीव के वीज़ा के लिए अप्लाई कर रखे हैं एंड आपको किसी ने वीज़ा दे रखा है, आपका एजेंट या फिर कोई अदर पर्सन हो, और अगर आपके माइंड में वीज़ा को लेकर के कोई भी सवाल है, जैसे कि आपको यह लग रहा हो कि आपका वीज़ा रियल है या फिर फेक है एंड आप उस वीज़ा को ऑनलाइन वेरीफाई करना चाहते हैं, यानी अपने वीज़ा को आप जो है चेक करना चाहते हैं, आप अपने आप में संतुष्टि चाहते हैं कि आपका वीज़ा रियल है या फिर फेक है और किस वेबसाइट से आपको अपना visa check करना है, सो इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा वॉच करना होगा एंड आपको यह समझ में आ जाए कि अपने वीज़ा को कैसे चेक करना है। एंड अगर आप उसका प्रिंट भी निकालना चाहते हैं तो आप अपने वीज़ा का प्रिंट भी कर सकते हैं और उसका स्टेटस भी देखना चाहते हैं कि आपका वीज़ा का जो स्टेटस है वह पेंडिंग है या फिर अप्रूवल हो गया है, सो वह भी कैसे चेक कर पाएंगे। सो यह सब डिटेल जानने के लिए चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पे आते हैं। कंप्यूटर स्क्रीन पे आने के बाद आप जो भी ब्राउज़र यूज करते हैं उसको ओपन कर लेना है। अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन में चेक करना चाहते हैं तो मोबाइल फ़ोन में ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। ब्राउज़र ओपन होने के बाद आपको सिंपली सर्च बार में टाइप कर लेना है। सो जैसा कि फ्रेंड्स इस साइट का मैंने जो लिंक है कॉपी कर रखा था, सो सिंपली पेस्ट करता हूं और आपको इसका लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस पर क्लिक करके डायरेक्ट जो है इसके ऑफिशियल पेज पे आ जाएंगे। सो जब आप इसके ऑफिशियल पेज पे आएंगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। सो आप जो है इस पेज को स्क्रॉल करके भी देख सकते हैं, कुछ ऐसा जो है आपको देखने को मिल जाता है। स्क्रॉल करेंगे नीचे जो है अनाउंसमेंट का एंड work permit information and यहाँ पे जो है तीन ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद आपको आना है सिंपली होम पेज पे, यानी होम वाले ऑप्शन पे आना है। उसके बाद साइड में डैशबोर्ड का ऑप्शन मिलता है एंड साइट का ऑप्शन मिलता है एंड एक ऑप्शन कोटा का मिलता है एंड उसके बाद work permit का मिलता है। तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको जो है चार ऑप्शन देखने को मिल जाता है। पहला है व्यू work permit का and related request and third option है रिपोर्ट का एंड जो फोर्थ ऑप्शन है वो है work permit का, Verify work permit. तो आपको सिंपली जो है Verify work permit पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करते ही work permit verification का ऑप्शन ओपन हो जाएगा, जहां पे आपको दो ऑप्शन मिलता है, work permit number and name और passport number का। सो सिंपली आपको सबसे पहले वाले ऑप्शन में work permit number जो है टाइप कर लेना है एंड यह नंबर जो है आपके वीज़ा पे भी लिखा हुआ मिल जाता है। जब आप अपने वीज़ा पे चेक करेंगे तो वहाँ पे work permit number मिल जाता है, आपको वह नंबर यहाँ पे टाइप करना है। सो चलिए यहाँ से जो है work permit number टाइप कर लेते हैं।
अब इसको टाइप करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन में आना है, जहां से नेम और passport number टाइप करना है। सो चलिए यहाँ से जो है मैं passport number से आपको चेक करके दिखाने वाला हूँ। आप चाहे तो अपने नेम से भी चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे passport number टाइप करेंगे एंड उसके बाद फैच वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। सो जैसे ही फैच डिटेल पे क्लिक करेंगे सो आपका डिटेल ओपन हो जाएगा, जिसमें कि आपका फोटो एंड आपका फुल नेम एंड वीजा का डिटेल यहाँ पे दिखाया जाएगा। जैसे कि यहाँ पे कंपनी का नेम एंड ऑक्यूपेशन, यानी आप किस वर्क के लिए जा रहे हैं, आप क्या काम करेंगे, यहाँ पे वह भी डिटेल आपको देखने को मिल जाता है। जैसे आप कारपेंटर हैं या फिर प्लम्बर है या फिर वर्कर हैं एंड आपका passport number and work permit number यहाँ पे देखने को मिल जाता है। एंड इशू ऑन, यानी आपका वीज़ा कौन से डेट में इशू हुआ है और आपका वीज़ा कब तक वैलिड रहेगा, वह भी डिटेल यहाँ पे देख सकते हैं। एंड visa status की बात करें तो यहाँ पे आपको स्टेटस भी देखने को मिल जाता है। एंड अगर आप इस वीज़ा को प्रिंट करना चाहते हैं सो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको प्रिंट का भी मिल जाता है, आप इस पर क्लिक करके अपने वीज़ा को जो है प्रिंट भी कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ऐसे जो है मालदीव का वीज़ा जो है online check कर सकते हैं और इसका प्रिंट भी कर सकते हैं। I hope यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके माइंड में कोई भी सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.